द्योगिंग नगरी लुध्याना में कल से हो रही बारिश ने जल भराव किया शहर के परमुकसड़कों पर पानी भरने से और शहर की रफतार धीमी रही आम दिनों के मुकाबले लोगों ने बारिश की वज़े से लगने वाले जाम से बचने के लिए घरों में रुकना ही मुनासिव समझा बारिश ने शहर के निचले इलाकों में भारी जल भराव किया जिसकी वज़े से लोगों को मुश्किलों का सामना करना पड़ रहा है हलाकि मौसम विभाग ने भारी से दर्मियानी बारिश की चतावनी पहले ही दे दी थी, फिर भी महानगर निगम ने कोई विशेश प्रभंद नहीं किये, जिसकी भरपाई अब निचले एरिया में रहरे लोग भर रहे हैं जिसरा की काफी दिनातों आसी हे मैसेज़स कनवे कर रहे सीगे क्योंकि साड़नों फोरकास्ट सीगी की जड़ा 5-6-7 दे विच वेस्टन दिस्टर्बिंस पंजाब नो अप्रोच करेगी सो असी मैसेज़स दे थ्रू एडवाईजरी फार्मर्स नो कनवे कर देती हैं इसी कि इना दिना दे विच जड़ी है बारिश दी समावना है मैं दुसी देख्या कि कल रात नो काफ़ी बारिश होई है साड़े कोल 44-45 मिली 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 मिटर जड़ी बारिश रिकॉर्ड होई है साड़े आट तक उस तो बाद भी लगातार बारिश पहरी है किते किते गड़े वी जरूर पहेने बिजली भी लिश्क दी रही है तो वे सारा सिस्टम जड़ाया वेस्टन डिस्टर्बिंस जिनूर सी पच्छमी चक्रवात कहने ओदे असर दे हेट हो रहे है सो हले कल तक इस तरह ही रहें दी समावना हैगी है पर इन मतलब जिस तरह की अज थोड़ी जी बारिश कटनी शुरू हो जेगी और कल तो बाद नौतरी कनू जड़ा साफ हो जेगा मौसर क्योंकि पर ना बूरा दिसंबर साथ को बारिश नहीं कोई वी रिकॉर्ड की ती गई जनौरी वी अद्धी जनौरी दे विच कोई बारिश नहीं होई उस तो बाद जड़ी ये बारिश होई है इन मतलब एस बारिश ने काफी ड्राइस पहल नो तोड़े है कि जड़ा मौ पहसम चल रहा सिगा एकदम टैंपरेचर वदना शुरू हो गया सी तो ओदे नाल भी फसलानों नुक्सानी है क्योंकि हले एन्नी चल्दी गर्मी आएगी यो फसलाली लाहे बद नहीं है तो एदे नाल इकता फाइदा होई गया कि टैंपरेचर जड़ेने तापमानों कटन नाल फिर पीली कंगी तो ठहरा रहेगा और बचा रहेगा अदर्वाइस जड़ा मौसम है गया उस तो बाद जड़ा खुल जएगा ओ लाहे बंद रहेगा मैं अज़र जड़ा है कि अभी नाल फिर पाणी नाल लाया जावे क्योंकि इना दिना दे विच तेज वावा बारिश गड़े यांदी सभावना है कि जथे पाणी लगगा होंदा हो थे नुखसान फिर ज़्यादा हो जड़ा हो जड़ा है सो एया की जिथे पाणी खड़ा या उत्तियसी किसान वीरानों पील करांगे कि यहो खेता चो पाणी बार काड़ दें ताकि यह दा निकास हो सके और मतलब जड़ा फसलों नुकसान ना होए